अस्सलामुअलैकुम, welcome back my YouTube channel which is recipe by me. आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो है चिकन लच्छा पकौड़ा। आलू और चिकन के स्नैक की ये ऐसी मज़ेदार रेसिपी है जो सब छोटे और बड़े बड़े शौक़ से खाते हैं। ये रेसिपी बहुत यूनिक और डिफरेंट है। अगर आपके घर मेहमान आ जाएं और टी टाइम पे भी ये रेसिपी बहुत झटपट तैयार हो जाती है। इससे पहले जो मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें, इससे मेरी हर नई वीडियो आप तक पहले पहुंच सकेगी। तो आइए इस रेसिपी में जो इंग्रेडिएंट शामिल होंगे वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। यहाँ पे मैंने एक किलो चिकन ले लिए, इसको मैंने इस तरह टुकड़ों में काट लिया है। इसके बाद मैं लेमन का रस ऐड करूँगी इसके ऊपर। तीन चमचे मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, चार चमचे मैंने बेसन लिया है और एक चमचा मैंने कुटी लाल मिर्च ली है, एक चमचा मैंने नमक लिया है और एक चमचा मैंने पिसी लाल मिर्च ली है, आधा चमचा मैंने हल्दी ली है और यहाँ पे एक चमचा मैंने हरी मिर्चों का पेस्ट लिया है। इसके अलावा मैंने एक चमचा ज़ीरा लिया है और एक चमचा मैंने कुटा हुआ धनिया लिया है और एक चमचा मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है। इसके बाद मैं ये लेमन को इसमें ऐड करूँगी, इसका रस ऐड करूँगी। इससे हमारी चिकन में फ्लेवर और जायका बहुत अच्छा आएगा। तीन चमचे कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी, चार चमचे बेसन ऐड करूँगी। इसके बाद मैं ज़ीरा, धनिया और गरम मसाला ऐड करूँगी। सारे स्पाइसेस ऐड कर दूँगी, हरी मिर्चों का पेस्ट ऐड करूँगी और इन तमाम चीज़ों को चिकन में अच्छे से हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लूँगी। चिकन में हर चीज़ अच्छी तरह से मिक्स होनी चाहिए। इसके बाद मैं दो से तीन चमचे पानी ऐड करूँगी ताकि हमारी चिकन उसका मसाला अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाए। चिकन में मैं सारे स्पाइसेस शामिल करने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और मैरिनेट करने के बाद एक घंटे के लिए रख दूँगी। लच्छे बनाने के लिए यहाँ पे हमने ले लिए एक किलो आलू, जिसको मैंने छील के पानी में डाल दिया था ताकि ये काले ना हों। आलू हमें इस तरह लंबाई में लेना है। इसके बाद इसमें जो मसाले शामिल होंगे वही जो हमने चिकन में ऐड किए थे। यहाँ पे तीन चमचे बेसन लिया है और दो चमचे हमने कॉर्नफ्लोर लिया है और आधा चमचा यहाँ पे हम नमक डालेंगे क्योंकि नमक यहाँ पे कम जाएगा आलूओं में। और इसके बाद एक चमचा हमने कुटी लाल मिर्च ली है और यहाँ पे हमने ले लिया है कद्दूकश और हम आलू को लंबा लंबा क्रश करेंगे ताकि हमारे आलू के लच्छे लंबे लंबे निकलें।
इसी तरह हम सारे आलूओं को कद्दूकश कर लेंगे और देखें यहाँ पे इसके लच्छे कितने लंबे लंबे हुए हैं। अब यहाँ पे इन सारे लच्छों को मैं सॉफ्ट हाथों से पानी से निकाल के अलग बॉल में डाल दूँगी और इसी तरह मैं सारे लच्छे निकाल लूँगी आलू के और सारे लच्छे हम बॉल में अच्छे से निकाल लेंगे। अब यहाँ पे जो हमने आलू के लच्छे निकाल लिए थे पानी से, उसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे, बेसन ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे और इन तमाम चीज़ों को लच्छे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें यहाँ पे पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि पानी पहले से ही आलूओं में शामिल होता है, इसलिए पानी की ज़रूरत नहीं है। अब तमाम चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। और यहाँ पे हमने खाली कढ़ाई ली है, इसमें हम तेल ऐड करेंगे और तेल हमें ज़्यादा ऐड करना है क्योंकि हमारी चिकन डीप फ्राई होगी। और यहाँ पे जो चिकन हमने घंटे के लिए रखी थी मैरिनेट के लिए, वो हमने निकाल ली है। अब यहाँ पे जो हमने आलू के लच्छे बनाए थे वो हथेली पे थोड़े से लेके फैला लेंगे। इसके बाद हम एक चिकन इसमें बीच में रखेंगे। उसके बाद दोबारा आलू के लच्छे को इसके ऊपर डाल के हल्के हल्के हाथों से प्रेस करेंगे और इसको तेल में डाल देंगे। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि हमने जो इसमें चिकन डाली है वो कच्ची है। बिल्कुल हल्की सी आंच पर इसको फ्राई करने के लिए रख देंगे ताकि गोश्त अंदर तक गल जाए। फिर हम इसी तरह आलू के लच्छे पर चिकन रखेंगे और इसको ऊपर से कवर करके तेल में डाल देंगे। ये आप जिस साइज़ के चाहें बना सकते हैं। इसी तरह हम सारे बनाकर तेल में डालते रहेंगे और लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जैसे ही लाइट ब्राउन होना शुरू होंगे हम इसकी साइड चेंज कर देंगे और दूसरी साइड से भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे।
इसका कलर हमें लाइट ही रखना है, डार्क ब्राउन नहीं करना है। और देखिए यहाँ पर ये पकोड़े कितने क्रिस्पी बन के रेडी हुए हैं, उनका कलर भी कितना ज़बरदस्त लग रहा है। अब मैं एक एक करके सारे पकोड़े एक डिश में निकाल लूँगी और बाकी के जो बचे थे वो भी मैं एक एक करके सब फ्राई कर लूँगी। और यहाँ पे हमारे सारे लच्छे पकोड़े फ्राई होके रेडी हो चुके हैं और ये है इसका फाइनल लुक। ये बहुत ही यमी और डिलीशियस बन के रेडी हुए हैं। ये आलू और चिकन की ऐसी यूनिक रेसिपी है जो हर कोई इसे खाना पसंद करेगा। और ये देखें अंदर से कितने सॉफ्ट बन के रेडी हुए हैं। अंदर से आलू और चिकन बहुत ही सॉफ्ट हैं और ऊपर से बहुत क्रिस्पी बने हैं और चिकन भी अच्छे से गल गई है। आप इसे केचप या अपनी पसंदीदा सॉस के साथ खा सकते हैं। यहाँ इसे मैंने इमली और ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। आपको ये मेरी मज़ेदार रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ऐसी ही मज़ेदार वीडियो लेकर जल्दी मिलूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।